Surat में भाजपा और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच का विवाद बढ़ता ही जा रहा है। सोमवार की सुबह फिर से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष गोपाल इटालिया के नेतृत्व में प्रदर्शन करने Bjp कार्यालय पहुंच गए और उनके खिलाफ नारेबाजी करने लगे। कुछ ही देर बाद देखते ही देखते आम आदमी पार्टी और भाजपा के कार्यकर्ताओं के बीच भिड़ंत हो गई। संख्या में ज्यादा होने के कारण Bjp कार्यकर्ताओं ने आप समर्थकों की जमकर पिटाई कर दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को एक दूसरे से अलग करवाया। वहीं आम आदमी पार्टी का आरोप है कि भाजपा कार्यालय पर विरोध प्रदर्शन करने पहुंचे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को भाजपा कार्यकर्ताओं ने पुलिस की मौजूदगी में पीटा और भाजपा कार्यकर्ताओं ने BharatMataKiJai और Khalisthan मुर्दाबाद के नारे लगाए। दरअसल दोनों दलों के बीच विवाद शनिवार को उस समय शुरू हुआ जब Surat नगर पालिका के सामान्य सभा में आप के पार्षदों को बोलने और दो प्रस्तावों पर चर्चा नहीं करने दी गई और सभा का समापन कर दिया गया। इसी के विरोध में कार्यकर्ताओं ने शनिवार को पूरी रात सभागृह में बिताई। इसके बाद रविवार की सुबह भी भाजपा और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच तीखी बहस हो गई थी। दोनों पार्टियों के कार्यकर्ताओं में लड़ाई झगड़े के बाद पुलिस ने आप के कई कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया।